तो हमने स्टार्ट किया था B pharmacy fourth semester pharmacology में यूनिट नंबर थ्री, और यूनिट नंबर थ्री के लास्ट लेक्चर में हमने लोकल एनेस्थेटिक एजेंट को डिटेल स्टडी करा था। अब आज का जो आपका लेक्चर है वो है drug used in myasthenia gravis and glaucoma. आज के इस लेक्चर में हम देखने वाले हैं कि myasthenia gravis और glaucoma में कौन सी ड्रग यूज होती है, किन ड्रग की मदद से हम myasthenia gravis को सही कर सकते हैं, glaucoma को सही कर सकते हैं। तो जो भी हम ड्रग देंगे हम देखने वाले हैं उन ड्रग का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, कि जो भी हम ड्रग दे रहे हैं glaucoma को सही करने में, myasthenia gravis को सही करने में, वो किस तरह से अपना काम करती है, उनका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है। साथ ही साथ इन डिजीज को हम समझेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे कि myasthenia gravis होता क्या है, क्यों होता है, इसके सिम्टम्स क्या हैं, इसके रिस्क फैक्टर क्या हैं। फिर हम समझेंगे glaucoma होता क्या है, क्यों होता है, इसके सिम्टम क्या है, इसके रिस्क फैक्टर क्या है। पहले हम बीमारी को समझेंगे, फिर हम ड्रग देकर उस बीमारी को दूर करेंगे और पता करेंगे कि ये ड्रग किस तरह से काम कर रही है। तो लेक्चर इंटरेस्टिंग है, दो बीमारी पढ़ने वाले हैं और साथ ही साथ उनके सही होने का तरीका देखेंगे कि ड्रग इसको किस तरह से सही करती है और वो जो हो रहा है, जैसे glaucoma हो रहा है, myasthenia gravis हो रहा, तो वो क्यों हो रहा है। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
अगर आपको और लेक्चर की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी प्लेलिस्ट, जहां पर आपको यूनिट वाइज सारे लेक्चर मैंने मेंशन किए हुए हैं। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो आप चेक कर सकते हैं हमारी एप्लीकेशन Depth of Biology की एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और आपको वहां पर सारे नोट्स अवेलेबल मैंने कराए हुए हैं। वहां पर लाइव लेक्चर्स भी होते हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी होती है, तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा Depth of Biology एप्लीकेशन। चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं।
तो देखो, जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया कि आज हमें दो टॉपिक कवर करने हैं, एक होता है myasthenia gravis और दूसरा है glaucoma. तो सबसे पहले myasthenia gravis को स्टार्ट करते हैं। आइए जानते हैं myasthenia gravis होता क्या है। myasthenia gravis एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपकी मसल जो है रिलैक्स हो जाती है। कैसी हो जाती है? रिलैक्स हो जाती है। साथ ही साथ मसल जो है वीक हो जाती है और जल्दी थक जाती है, फैटीग हो जाती है। आई रिपीट, myasthenia gravis एक ऐसी कंडीशन है जहां पर आपकी मसल जो है रिलैक्स हो जाती है, वीक हो जाती है, फैटिग हो जाती है। ठीक है, अब ये myasthenia gravis होता क्यों है तो मैं आपको बता दूं, myasthenia gravis एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। ऑटो इम्यून डिसऑर्डर क्या होता है वो डिटेल में हम समझते हैं। देखो, जैसे मान लीजिए ये हमारी इम्यून सेल है, इम्यून सेल जैसे हमारी डब्ल्यूबीसी है, ठीक है। तो कोई भी फॉरेन पार्टिकल आता है, कोई भी बैक्टीरिया वायरस आता है, तो ये इम्यून सेल उसे किल कर देती है। पर ये इम्यून सेल हमारी सेल को नुकसान नहीं पहुंचाएगी। ये जो ह्यूमन बॉडी है, हमारी ही इम्यून सेल हमें थोड़े ना नुकसान पहुंचाएगी, हमारे हेल्थी टिश्यू को वो नुकसान नहीं पहुंचाएगी, ठीक है। और इम्यून सेल की इस समझदारी को, कौन सी समझदारी को, कि वो हमें नुकसान नहीं पहुंचा के बैक्टीरिया को मारती है, वायरस को मारती है, इस कैपेसिटी को, इस तरीके को, इस क्षमता को हम कहते हैं सेल्फ टॉलरेंस की पावर। कि इम्यून सेल के पास सेल्फ टॉलरेंस की पावर है, वो हमारे हेल्थी टिश्यू को डैमेज नहीं करती, बैक्टीरिया वायरस को किल करती है। पर क्या होगा कि अगर ये सेल्फ टॉलरेंस की पावर खत्म हो जाए तो, अगर ये सेल्फ टॉलरेंस की पावर खत्म हो जाएगी तो हमारी इम्यून सेल हमारी ही बॉडी पे अटैक करना शुरू हो जाएगी। मतलब हमारे सिक्योरिटी गार्ड हमें ही किल करना शुरू हो जाए, हमें ही नुकसान पहुंचाना शुरू हो जाए, उस कंडीशन को हम कहते हैं ऑटो इम्यून डिसऑर्डर। ये एक ऐसी कंडीशन है जहां पर हमारा इम्यून सिस्टम हमारे ही हेल्थी टिश्यू को डैमेज करना स्टार्ट कर देता है। तो ये कब देखने को मिलता है? myasthenia gravis में देखने को मिलता है। तो myasthenia gravis is a auto immune disorder in which muscle is relax, weak and fatigue. ठीक है, ठीक है सर, यहाँ तक समझ में आ गया कि myasthenia gravis जो है एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है जहां पर आपकी मसल या तो रिलैक्स हो जाती है, वीक हो जाती है, फैटिक हो जाती है। और ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है मतलब हमारी इम्यून सिस्टम हमारी सेल को नुकसान पहुंचाना शुरू कर देती है, हमारी इम्यून सिस्टम की सेल्फ टॉलरेंस की पावर खत्म हो जाती है। यहाँ तक आपको क्लियर है? तो चलिए आगे समझते हैं। अब आगे आपको यहाँ पे क्या लिखा है, देखो मैंने बता रखा है a weakness and rapid fatigue of muscle. जैसे कि मैंने आपको बोला था मसल जो है वीक हो जाती है, जल्दी थक जाती है, और कौन सी वॉलेंट्री मसल्स जो हमारे कंट्रोल में है, ठीक है। और इसे हम क्या कहेंगे, myasthenia gravis की कंडीशन को हम कह सकते हैं कि ब्रेकडाउन हो गया। किसका ब्रेकडाउन हो गया? कम्युनिकेशन का, किसी की तालमेल का ब्रेकडाउन हो गया। अब वो कौन है जिसकी तालमेल का ब्रेकडाउन हो गया? तो नर्व और मसल के बीच में जो तालमेल थी उनका ब्रेकडाउन होना, उसे हम कहते हैं myasthenia gravis. देखो यहां पर क्या हो रहा है, मसल जो है रिलैक्स हो रही है। तो आइए जानते हैं कि मसल पहले कॉन्ट्रैक्ट कैसे होती थी, क्योंकि हमें कॉन्ट्रैक्ट ही करवानी है ना। myasthenia gravis की कंडीशन में क्या हो रहा है, सपोज ये myasthenia gravis का यहाँ पे पेशेंट खड़ा है, तो myasthenia gravis की कंडीशन में क्या हो रहा है कि मसल जो है रिलैक्स हो जा रही है, वीक हो जा रही, फैटिक हो जा रही। तो हमें क्या करना है, मसल जो रिलैक्स हो रही है उसको हमें कॉन्ट्रैक्ट करना है। तो पहले देखते हैं कि जनरली कॉन्ट्रैक्शन कैसे होता है एक आम इंसान में, मसल कॉन्ट्रैक्शन कैसे होता है वो देखते हैं। आम इंसान, ठीक है, आम आदमी, चलो ये आम आदमी की कंडीशन है, मैंगो मैन।
मतलब आम आदमी, ठीक है। चलो तो आम आदमी की कंडीशन देखते हैं। यहाँ पर क्या होता है, कोलिनर्जिक न्यूरॉन होते हैं। ये आप कब से पढ़ते आ रहे हैं, मेडिसिनल केमिस्ट्री में भी पढ़ रहे हैं, यूनिट नंबर टू में, Pharmacology में भी आपने पढ़ा यूनिट नंबर थ्री में, कि जो कोलिनर्जिक न्यूरॉन होते हैं, ये कोलिनर्जिक न्यूरॉन क्या निकालते हैं, कोलिनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर निकालते हैं। कोलिनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर जैसे एसिटाइल कोलिन, और ये एसिटाइल कोलिन आगे जाके मसल के रिसेप्टर से जुड़ता है जिसका नाम है N M receptor. I repeat, cholinergic neuron जो होते हैं वो कोलिनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर निकालते हैं जैसे एसिटाइल कोलिन। ये एसिटाइल कोलिन आगे जाके मसल के रिसेप्टर से जुड़ता है जिसका नाम है एन एम रिसेप्टर, इसको बोलते हैं निकोटिनिक रिसेप्टर। और यहाँ पे जुड़ने के बाद कॉन्ट्रेक्शन होता है। ये जनरल इंसान में कॉन्ट्रेक्शन इस तरह से होता है, ठीक है। पर कॉन्ट्रेक्शन कब नहीं हो पा रहा, जब ये एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से नहीं जुड़ पा रहा। तो अगर एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से नहीं जुड़ेगा तो आगे कॉन्ट्रेक्शन नहीं होगा। तो आप इस कंडीशन में देखिए, यहां पर ये एसिटाइल कोलिन रिलीज हो गया, ठीक है। और एसिटाइल कोलिन जो है ये एनएम रिसेप्टर यहाँ पे मैंने बना रखे है, this one, this is NM receptor, इससे बाइंड हो रहा है, ये देखो बाइंड हो रहा है। और बाइंड होने के बाद क्या हो रहा है, मसल एक्टिवेशन हो रहा है, मतलब कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है। तो सीधी सी बात है, ये एक नॉर्मल इंसान की कंडीशन है जहां पर एसिटाइल कोलिन रिलीज होके एनएम रिसेप्टर से जुड़ रहा है और मसल में कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है। पर अब यहाँ पे क्या होगा, मैंने आपको बोला कि myasthenia gravis की कंडीशन क्या होती है, एक ऑटो इम्यून वाली कंडीशन होती है, मतलब हमारा ही इम्यून सिस्टम हमारी सेल को नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक पेशेंट खड़ा है जिसको myasthenia gravis हो रखा है, और myasthenia gravis में एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर होता है, हमारी इम्यूनिटी हमारे खिलाफ काम करती है। तो हमारी इम्यूनिटी ने कुछ एंटीबॉडी बनाई, क्या बनाई, कुछ एंटीबॉडी बनाई। अब ये एंटीबॉडी बड़ी खतरनाक है, ये एंटीबॉडी पता है कहाँ जाके जुड़ गई, यहाँ पर इन रिसेप्टर पे जाके जुड़ गई। ये जो आपके एनएम रिसेप्टर थे जिससे आके एसिटाइल कोलिन जुड़ना चाहिए था, पर उससे आके अब जुड़ चुके हैं आपकी ये एंटीबॉडी, दिख रही है आपको, ये एंटीबॉडी यहाँ पर आके जुड़ चुकी है रिसेप्टर से। और आप देख सकते हैं एसिटाइल कोलिन बेचारे पीछे ही रह गए। क्या ये रिसेप्टर से जुड़ पा रहे हैं? नहीं जुड़ पा रहे। रिसेप्टर तो ये रहे, तो रिसेप्टर से तो एंटीबॉडी जुड़ गई, एसिटाइल कोलिन जुड़ ही नहीं पा रहा। तो अभी देखिए, अगर एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से, सपोज दिस इज रिसेप्टर, कौन सा रिसेप्टर, एन एम रिसेप्टर, जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्शन होता है, एसिटाइल कोलिन जुड़ता है तो कॉन्ट्रैक्शन होता है, ठीक है। पर अगर किसी कंडीशन में, जैसे कि मैंने आपको बोला myasthenia gravis की कंडीशन में एंटीबॉडी आके जुड़ गई रिसेप्टर से, तो रिसेप्टर से जैसे एंटीबॉडी जुड़ गई, रिसेप्टर क्या हो गया, ब्लॉक, रिसेप्टर ब्लॉक हो गया। तो अब क्या एसिटाइल कोलिन यहाँ पे आके जुड़ पाएगा क्या? यहाँ पर आके एसिटाइल कोलिन नहीं जुड़ पाएगा। और अगर एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से आके नहीं जुड़ पा रहा, क्यों नहीं जुड़ पा रहा? क्योंकि रिसेप्टर पे एंटीबॉडी आ गई। एंटीबॉडी क्यों आ गई? क्योंकि myasthenia gravis की कंडीशन है जहां पर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, जहां पर हमारी इम्यूनिटी हमारे खिलाफ एंटीबॉडी बनाती है। तो उस एंटीबॉडी ने क्या करा, इस रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया। तो अगर रिसेप्टर ब्लॉक है तो एसिटाइल कोलिन आके नहीं जुड़ पाएगा, और नहीं जुड़ पाएगा तो यहाँ पर कॉन्ट्रेक्शन भी नहीं हो पाएगा, और कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो पाएगा तो यहाँ पे क्या होगा, रिलैक्सेशन। तो myasthenia gravis में क्या होता है, रिलैक्सेशन ही होता है ना। तो ये हो गया रिलैक्सेशन। क्यों हो रहा है रिलैक्सेशन? क्योंकि एसिटाइल कोलिन जुड़ नहीं पा रहा। क्यों नहीं जुड़ पा रहा? क्योंकि रिसेप्टर ब्लॉक है। किसने करा? एंटीबॉडी ने। क्यों करा? क्योंकि myasthenia gravis का पेशेंट है, क्योंकि ये ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, तो हमारी इम्यूनिटी ने हमारे खिलाफ एंटीबॉडी बना दी। ठीक है, तो इस तरह से काम चलता है। अब ये तो हमने देखा कि हमारी इम्यूनिटी ने ही myasthenia gravis करा दिया, पर अब इसको सही कैसे करें, ये सारी बातें यहाँ पे लिखनी है आपको। ठीक है, अब सिम्टम्स देख लो myasthenia gravis में क्या क्या होता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया myasthenia gravis में क्या होता है, मसल में रिलैक्सेशन आ जाता है, साथ ही साथ मसल वीक हो जाती है, फैटिग हो जाती है। तो देखो आंखों की जो मसल है वो आपकी वीक हो जाएगी, फैटिग हो जाएगी, साथ ही साथ आपको कुछ भी चीज़ निगलने में प्रॉब्लम आएगी और स्लर्ड स्पीच हो जाएगी, आपकी बोलने में भी आपको हकलानापन होगा। तो स्लर्ड स्पीच, स्वेलोइंग में प्रॉब्लम, आई की मसल वीक हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद धीरे धीरे क्या होने लगेगा, आपका फेशियल एक्सप्रेशन खराब होने लगेगा, आपको चबाने में नहीं आएगा, कुछ भी चीज़ आप चबाओगे तो आपको प्रॉब्लम आएगी, आपको बात करने में प्रॉब्लम आएगी, स्वेलिंग में और ज़्यादा प्रॉब्लम आने लग जाएगी, जो भी आप स्वेलो कर रहे हो उसमें और ज़्यादा प्रॉब्लम आने लग जाएगी, और ब्रीथिंग में भी प्रॉब्लम आएगी। तो बाद की जो मूवमेंट्स है उनमें भी प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो जाएगी। पर शुरू में कहाँ से देखने को मिलेगी, आपकी आंखों की मसल जो है वीक हो जाएगी, निगलने में आपको दिक्कत आएगी, स्वेलो करने में दिक्कत होगी और स्लर्ड स्पीच हो जाएगी। ये स्टार्टिंग के सिम्टम्स है। ठीक है, myasthenia gravis के। चलिए अभी देखते हैं ट्रीटमेंट। तो देखो ट्रीटमेंट को एक ब्लैंक पेज पे स्टार्ट करते हैं ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। हमें दिक्कत कहाँ हो रही है? हमें दिक्कत ये हो रही है कि एसिटाइल कोलिन जो है रिसेप्टर से नहीं जुड़ पा रहा, और अगर एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से नहीं जुड़ पा रहा तो आगे कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो पा रहा, ये दिक्कत आ रही है। और ये दिक्कत क्यों आ रही है? क्योंकि एंटीबॉडी आके जुड़ रही है और एंटीबॉडी रिसेप्टर को ब्लॉक कर रही है, यही सब हो रहा है। तो एक काम करते हैं बच्चों कि एसिटाइल कोलिन के लेवल को बहुत बढ़ा देते हैं हम, एसिटाइल कोलिन के लेवल को बहुत ही बढ़ा देते हैं। अगर एसिटाइल कोलिन के लेवल को हमने बहुत ज़्यादा कर दिया तो चांसेस है कि एसिटाइल कोलिन आके रिसेप्टर से जुड़ जाए। किससे जुड़ जाए? रिसेप्टर से। एंटीबॉडी भी बनेगी पर वो इतनी ज़्यादा चांस नहीं रहेंगे क्योंकि एसिटाइल कोलिन का नंबर बढ़ गया, और जिसका नंबर ज़्यादा, जिसकी बहुमत ज़्यादा, वो जीतेगा। तो यहाँ पर एसिटाइल कोलिन का अगर हमने बहुत ज़्यादा नंबर बढ़ा दिया तो चांसेस बनेंगे कि वो रिसेप्टर से जुड़े, और अगर एसिटाइल कोलिन रिसेप्टर से जुड़ गया तो अब तो कॉन्ट्रेक्शन होगा।
अब आप बोलोगे सर बाकी सब तो ठीक है, आपने बोला एसिटाइल कोलिन का अमाउंट बढ़ा देंगे, पर कैसे बढ़ाएं? तो देखो, एसिटाइल कोलिन को तोड़ने के लिए एंजाइम होता है कोलिनेस्ट्रेस। आप सभी जानते हैं कोलिनेस्ट्रेस जो एंजाइम होता है वो एसिटाइल कोलिन को तोड़ देता है। तो इस एंजाइम को हम रोक देते हैं। किससे रोकें? इस एंजाइम को हम रोकते हैं नियोस्टिग्मिन से। देखो ध्यान से सुनना, अगर हमने नियोस्टिग्मिन दी तो नियोस्टिग्मिन किसको रोकेगा? कोलिनेस्ट्रेस को। और अगर कोलिनेस्ट्रेस रुक जाएगा, कोलिनेस्ट्रेस काम करना बंद कर देगा, तो एसिटाइल कोलिन को कोई रोकने वाला है ही नहीं। अब एसिटाइल कोलिन को कोई रोकने वाला नहीं है और एसिटाइल कोलिन का नंबर बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। क्योंकि एसिटाइल कोलिन के नंबर को बढ़ने से कौन रोक रहा था? कोलिनेस्ट्रेस। पर कोलिनेस्ट्रेस को रोकने के लिए हमने कौन सी ड्रग दे दी? नियोस्टिग्मिन। तो जब हम नियोस्टिग्मिन देंगे तो वो कोलिनेस्ट्रेस को काम करना बंद करवा देगा, जिसकी वजह से एसिटाइल कोलिन बढ़ जाएगा। और अगर एसिटाइल कोलिन बढ़ जाएगा तो चांसेस है कि हमारे रिसेप्टर से एसिटाइल कोलिन जुड़े और कॉन्ट्रेक्शन कराए और myasthenia gravis की जो कंडीशन है उसमें सुधार लाए, क्योंकि कॉन्ट्रेक्शन होगा तो सुधार आएगा। ठीक है, एक कंडीशन तो ये हो गई कि एसिटाइल कोलिन बढ़ा लो, नियोस्टिग्मिन दे दो। अब दूसरी कंडीशन देखते हैं, हम क्या दे सकते हैं? इम्यूनोसप्रेशन दे रखते हैं। ठीक है, इम्यूनोसप्रेशन क्या होता है वो सुनो। आपको पता है ये पेशेंट है myasthenia gravis का। किसका? myasthenia gravis का। और myasthenia gravis क्या है? एक ऑटो इम्यून डिजीज है, जहां पर क्या होता है, हमारी इम्यूनिटी हमारे खिलाफ काम करती है। ठीक है, तो एक काम करते हैं सर कि ये जो इम्यूनिटी बहुत ज्यादा हमारे खिलाफ काम कर रही है, इसको हम सप्रेस कर देते हैं, इम्यूनिटी को हम सप्रेस कर देते हैं। तो एक बात बताओ, जब इम्यूनिटी को हम कमजोर कर देंगे, सप्रेस कर देंगे, तो क्या एंटीबॉडी ज्यादा बन पाएगी? उस कंडीशन में एंटीबॉडी कम बनेगी। एंटीबॉडी कम बनेगी तो रिसेप्टार से भी एंटीबॉडी कम जुड़ेगी। और अगर रिसेप्टार से, सपोज ये रिसेप्टार है, इससे एंटीबॉडी कम बन रही है, कम बन रही है तो कम जुड़ रही है, और अगर एंटीबॉडी कम जुड़ रही है तो कौन ज्यादा जुड़ेगा? एसिटाइल कोलिन। तो ये भी एक कंडीशन है जहां पर हम इम्यूनोसप्रेसेंट दे देते हैं। इम्यूनोसप्रेसेंट क्या करता है? हमारे इम्यून सिस्टम को कमजोर कर देता है। इम्यून सिस्टम को कमजोर करने से क्या फायदा है? क्योंकि इम्यून सिस्टम अगर कमजोर हुआ तो हमारे खिलाफ एंटीबॉडी बननी कम हो जाएगी, और एंटीबॉडी बननी कम हो गई तो वो रिसेप्टार से नहीं जुड़ेगी सही से, ठीक है, कम कम जुड़ेगी, और फिर जो खाली रिसेप्टार होंगे उस पर एसिटाइल कोलिन के जुड़ने के चांसेस ज्यादा होंगे, तो जितना एसिटाइल कोलिन जुड़ेगा उतना ज्यादा कॉन्ट्रेक्शन होगा। तो इम्यूनोसप्रेसेंट भी आप दे सकते हैं।
यहाँ पर मैंने सब कुछ लिखा हुआ है। देखो इम्यूनोसप्रेसेंट आप दे सकते हैं, इम्यूनोसप्रेसेंट जैसे साइक्लोस्पोरिन है, मेथोट्रेक्सेट, कॉर्टिकोस्टेरॉइड, ये सारे इम्यूनोसप्रेसेंट है। अब पहली बात तो ये ये डिसऑर्डर है, ठीक है। As we know myasthenia gravis is auto immune disorder, ठीक है। अब ऑटो इम्यून है तो हमें इम्यून को सप्रेस करना पड़ेगा। We suppress the immune system with the help of immunosuppressant, जैसे कॉर्टिकोस्टेरॉइड, साइक्लोस्पोरिन है और मेथोट्रेक्सेट। एंटीबॉडी कम बनेगी तो कम बाइंड होगी रिसेप्टर से, एनएम रिसेप्टर से, और अगर एंटीबॉडी कम बाइंड हो रही है तो कौन ज्यादा बाइंड होगा, एसिटाइल कोलिन, और जितना ज्यादा एसिटाइल कोलिन बाइंड होगा उतना ज्यादा कॉन्ट्रेक्शन होगा। तो इस तरह से आप इम्यूनोसप्रेशन देख के अपना myasthenia gravis को सही कर सकते हो, या फिर मैंने आपको और भी कई तरीके बताए हैं, एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़ा के भी आप कर सकते हो। नेक्स्ट है आपका प्लाज्मा एक्सचेंज। प्लाज्मा एक्सचेंज करने से क्या होगा, इतना याद रखिए, प्लाज्मा एक्सचेंज करने से एंटीबॉडी कम बनेगी, और वही पूरा कंसेप्ट है कि अगर कम एंटीबॉडी बनेगी, एंटीबॉडी अगर कम बन रही है तो चांसेस है कि वो रिसेप्टर से भी कम जुड़े, ठीक है। तो रिसेप्टर से ज्यादा जुड़ने के चांसेस किसके हो जाएंगे, एसिटाइल कोलिन के। तो जितना ज्यादा एसिटाइल कोलिन जुड़ेगा उतना ज्यादा रिसेप्टर एक्टिवेट होगा, उतना ज्यादा रिसेप्टर में कंफर्मेशनल चेंजेस आएंगे, और रिसेप्टर जब एक्टिवेट होता है तो डीपोलराइजेशन होता है। ये बात मैंने आपको कई बार बता रखी है, ठीक है। डीपोलराइजेशन में क्या होता है, सोडियम चैनल ओपन होते हैं और एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड की तरफ सोडियम आते हैं, ठीक। तो आप इतना याद रखिए कि एसिटाइल कोलिन बाइंड होगा तो रिसेप्टर एक्टिवेट होगा, मतलब मसल कॉन्ट्रेक्शन होगा। और अगर बढ़ाकर लिखना है तो ये लिखो acetylcholine bind with receptor, receptor activate हुआ, रिसेप्टर में कंफर्मेशनल चेंज आए जिसकी वजह से डीपोलराइजेशन हुआ, डीपोलराइजेशन में एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से इंट्रासेलुलर फ्लूइड की तरफ सोडियम आयन मूव हुआ है और फिर फाइनली कॉन्ट्रेक्शन हुआ, ऐसा भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो कई तरह से लिख सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। नाउ नेक्स्ट हम पढ़ते हैं, नेक्स्ट है आपकी डिजीज glaucoma. तो देखो glaucoma कंडीशन कहते किसे हैं और glaucoma कंडीशन आती क्यों है। स्टार्ट करते हैं बिल्कुल बेसिक से। सबसे पहले तो मैं आपको एक नॉर्मल आई दिखाता हूँ। ये एक नॉर्मल आई है, हेल्दी आई है, और यहाँ पर आपको ये glaucoma पेशेंट की आई दिख रही है। आपको यहाँ पे फर्क दिख रहा है, ये जो वाइटनेस आ रही है ये glaucoma पेशेंट में आ रही है, और यहाँ पर आप देखो ये नॉर्मल आई है। तो एक तरफ तो नॉर्मल आई है और एक तरफ जो वाइटनेस आ रही है, ये जो वाइटनिंग आ रही है ना, ये दिस वन, ये जो है आपको glaucoma पेशेंट में देखने को मिलेगी। अब ये क्यों होता है वो सुनिए। जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये आपकी आंख का डायग्राम है जो कि आप क्लास नाइन्थ में, टेंथ में, इलेवेंथ में देख चुके हैं। आपको यहाँ पे दिख रहा है आगे की तरफ ये होता है aqueous chamber, this is aqueous chamber, और ये पीछे का चैम्बर जो होता है ये होता है विट्रस चैम्बर, ठीक है। तो आगे की तरफ है एक्वस चैम्बर, दिस वन, यहाँ पर मैं हाईलाइट कर लेता हूँ, ये एक्वस चैम्बर हो गया और ये पूरा जो है विट्रस चैम्बर हो गया पीछे वाला, और आगे वाला एक्वस चैम्बर हो गया, ठीक। अब glaucoma क्यों होता है वो ध्यान से सुनना। देखो एक्वस चैम्बर है तो क्या बनेगा, एक्वस चैम्बर है तो वहां पर एक्वस फ्लूइड बनेगा।
अब ये नॉर्मल एक्वस फ्लूइड बने तो कोई दिक्कत नहीं है, पर एक्वस फ्लूइड अगर बहुत ही ज़्यादा बन जाता है तो उस कंडीशन में यहाँ पर प्रेशर डेवलप होने लग जाता है। क्या डेवलप होता है? प्रेशर डेवलप होता है। I repeat, normal aqueous chamber में एक्वस फ्लूइड बनता है, अच्छी बात है, पर एक्वस फ्लूइड किसी कारण से अगर बहुत ज़्यादा बनने लग जाए तो उस कंडीशन में प्रेशर डेवलप होगा आंखों में। ठीक है, एक कंडीशन तो ये हो गई, मैं आपको बताता हूं, यहां पर सुनिए। एक्वस चैम्बर, एक्वस चैम्बर में जनरली एक्वस फ्लूइड बनता है, पर अगर वो एक्वस फ्लूइड एक लेवल से ज़्यादा हो गया तो प्रेशर डेवलप होता है आंखों में। ठीक है, एक कंडीशन तो ये हो गई कि प्रेशर क्यों डेवलप होता है आंखों में। दूसरी कंडीशन, जो भी बनता है फ्लूइड उसका ड्रेनेज सिस्टम होता है आंखों में। अगर फ्लूइड बन रहा है तो वो बाहर भी निकलेगा, आंखों से पानी निकलता है ना, वही वाला सिस्टम है ड्रेनेज सिस्टम, ड्रेन करके निकालना, बाहर निकालना पानी को। ठीक है, ये रिएक्शन नहीं है ऑर्गेनिक की, ये आंखों से पानी निकालना है। ठीक, तो ड्रेनेज सिस्टम, अब ड्रेनेज सिस्टम की बात करें तो ड्रेनेज सिस्टम कैसा होना चाहिए? प्रॉपर होना चाहिए। क्योंकि मान लो जैसे ये आपकी आंख है यहाँ पर, ठीक है, अब यहाँ पर लिक्विड तो बन रहा है, यहाँ पर ये लिक्विड बन रहा है, पर ये बाहर ही नहीं निकल रहा तो फिर प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि लिक्विड अंदर बढ़ता रहेगा, बनता रहेगा। अगर वो बनता रहेगा, बढ़ता रहेगा तो अंदर प्रेशर बनता रहेगा, तो ये भी इस कंडीशन से भी प्रेशर बनता है। तो या तो एक्वस चैम्बर में एक्वस फ्लूइड बढ़ गया हो उसकी वजह से प्रेशर बन रहा है, या फिर ड्रेनेज सिस्टम सही से काम नहीं कर रहा, प्रॉपर नहीं है, जिसकी वजह से लिक्विड अंदर बढ़ता जा रहा है, बाहर नहीं निकल पा रहा, तो उस कंडीशन में भी प्रेशर डेवलप होता है। ये दोनों कंडीशन है जिसमें प्रेशर डेवलप होता है, और इसी प्रेशर डेवलप होने की वजह से एक कंडीशन ऐसी आती है जहां पर 21 mmHg, देखो ब्लड प्रेशर को आप कैसे बोलते हो, 120/80 mmHg, तो प्रेशर की यूनिट है mmHg, मिलीमीटर मरकरी। ठीक है, तो वैसे यहाँ पर प्रेशर बन रहा है, तो अगर वो प्रेशर 21 mmHg से ज्यादा हो जाता है तो आप कहोगे कि ये glaucoma है। समझ में आ गया? तो प्रेशर बन रहा है, पर प्रेशर अगर 21 mmHg से ज्यादा हो जाता है तो इस कंडीशन में glaucoma हो जाता है। ठीक है, अब आप बोलोगे सर क्या प्रेशर बनने की वजह से और कुछ चेंजेस नहीं आएंगे आंखों में? तो देखो अब जो है मेन चेंज आने वाला है प्रेशर डेवलप होने की वजह से। अगर इतना प्रेशर डेवलप हो गया है, 21 mmHg से ज्यादा प्रेशर बनने लग गया है, तो अब क्या होगा वो सुनिए। जनरली मैं आपको बताता हूं कि हम जो भी चीज देखते हैं, मान लीजिए यहाँ पर ये मैंने बना दिया है, तो हम आंखों से इसे देख रहे हैं, तो देखने के बाद इमेज कहां पर फॉर्म होती है? रेटिना पे फॉर्म होती है, और ये रेटिना इमेज सेंड करता है ब्रेन को, ब्रेन में इमेज बनती है। ठीक है, कौन सी नर्व से? ऑप्टिक नर्व से।
ध्यान से सुनो, ब्रेन में इमेज बनती है, पर ब्रेन से पहले कहाँ बनती है? रेटिना पे बनती है। रेटिना पे आंखों में इमेज बनती है और वो इमेज ऑप्टिक नर्व के थ्रू जाती है ब्रेन में, और ब्रेन में भी कहाँ? सीएनएस में जो है इमेज फॉर्मेशन होती है, हमें इमेज दिखती है, ठीक है। पर क्या होगा अगर ये ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाए तो? अगर ऑप्टिक नर्व डैमेज हो गई तो क्या रेटिना से सिग्नल ब्रेन तक जा पाएंगे? नहीं जा पाएंगे। हमें दिख पाएगा? नहीं दिख पाएगा। तो ध्यान रखना, ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाती है glaucoma में। अब आप बोलोगे सर ऑप्टिक नर्व क्यों डैमेज हो रही है? तो यहां पर जो प्रेशर बन रहा है ना, इस प्रेशर की वजह से ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाती है। और ऑप्टिक नर्व तो बहुत जरूरी थी, क्योंकि रेटिना से अगर कोई ब्रेन तक सिग्नल ले जा रहा है, रेटिना से ब्रेन तक जो सिग्नल ले जाता है वो होती है ऑप्टिक नर्व। अगर ऑप्टिक नर्व डैमेज हो गई तो रेटिना से ब्रेन तक इमेज नहीं जाएगी, इमेज फॉर्मेशन नहीं होगा, आपको सही से नहीं दिखेगा। कई बार glaucoma सही नहीं होता क्योंकि ये जो आपकी नर्व है ना, ऑप्टिक नर्व, ये पूरी तरह से डैमेज हो जाती है। तो ध्यान रखना, प्रेशर बढ़ रहा है, प्रेशर क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि एक्वस फ्लूइड ज्यादा हो गया जिसकी वजह से प्रेशर बढ़ रहा है, या फिर ड्रेनेज सिस्टम सही नहीं है जिसकी वजह से प्रेशर बढ़ रहा है। दोनों ही कंडीशन में प्रेशर बढ़ रहा है और एक ऐसी कंडीशन आ जाएगी जहां पर प्रेशर इक्कीस एम एम एच जी से ज्यादा हो जाएगा और उस कंडीशन में आपकी ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाएगी और इमेज फॉर्मेशन नहीं होगा। उस कंडीशन को आप कहोगे glaucoma, ठीक है। तो यहां पर सारा सब कुछ मैंने बता रखा है। देखो, वाटर रिमूव सही से नहीं हो पा रहा, मतलब ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर नहीं है, जिसको हम बोलते हैं ट्रेबेक्यूलर मेश वर्क। ड्रेनेज सिस्टम इसी से होता है। और एक्वस फ्लूइड ज्यादा बन पा रहा है, buildup of aqueous humour fluid, तो एक्वस फ्लूइड ज्यादा बन रहा है, बिल्डअप हो रहा है, और इसकी वजह से क्या हो रहा है, ऑप्टिक नर्व डैमेज हो रही है। तो ये जो आंख है ये glaucoma वाले पेशेंट की है, जहां पर वाटर रिमूव नहीं हो पा रहा, एक्वस फ्लूइड बनता जा रहा और ऑप्टिक नर्व डैमेज हो गई। और ये जो आंख है पहली वाली, ये नॉर्मल इंसान की है, एक्वस फ्लूइड प्रॉपर है, प्रॉपर ड्रेनेज है, सब कुछ प्रॉपर है, ये एक नॉर्मल आई है, ठीक है। यहाँ पर मैंने सारा सब कुछ लिखा हुआ है कि वाई glaucoma, एक्वस ह्यूमर बढ़ जाता है जिसकी वजह से प्रेशर डेवलप होता है, और ड्रेनेज सिस्टम कम होने की वजह से भी प्रेशर डेवलप होता है। और प्रेशर अगर आपका 21 एम एम एच जी से बढ़ गया तो आपको glaucoma हो जाएगा, आपकी ऑप्टिक नर्व डैमेज हो जाएगी। एक बात और, ये जो प्रेशर बन रहा है इसको हम कहते हैं इंट्रा। इंट्रा क्यों कह रहे हैं? क्योंकि अंदर बन रहा है आंखों के, इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर, ध्यान रखना, क्या बोलेंगे? इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर, ठीक है।
चलिए सिम्टम देखते हैं glaucoma के। एक तो हो गया ब्लर विजन, दूसरा हो गया रेडनेस ऑफ द आई, आंखें लाल पड़ जानी है, तीसरा हो गया आई और हेड पेन, आंखें भी दर्द होगी सर भी दर्द होगा, फोर्थ हो गया नोजिया वोमिटिंग, ये तो आप हर किसी में लिख सकते हो, फोर्थ वाला तो पूरी Pharmacology में अगर कोई भी साइन एंड सिम्टम पूछे तो नोजिया और वोमिटिंग तो लिख ही देना। फिफ्थ हो गया विजन रेनबो और हेलोस, ठीक है, तो ये सारे जो सिम्टम्स है आपको देखने को मिलेंगे glaucoma में। नेक्स्ट glaucoma रिस्क फैक्टर, ऐसा क्यों हो रहा है, एक्वस फ्लूइड ज्यादा क्यों हो रहा है, या फिर ड्रेनेज सिस्टम प्रॉपर क्यों नहीं हो पा रहा, इंट्राऑक्यूलर प्रेशर क्यों 21 mmHg से ज्यादा जा रहा है, क्यों आपकी ऑप्टिक नर्व डैमेज हो रही है, ये सारे रिस्क फैक्टर है। जैसे मान लीजिए किसी को हाई ब्लड प्रेशर है, यहाँ पर मैंने लास्ट में हाईलाइट कर दिया, किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो भी चांसेस बन सकते हैं कि उसको glaucoma हो, किसी को डायबिटीज है तो भी चांसेस बन सकते हैं कि उसको glaucoma हो, ठीक है। कोई अफ्रीका से है तो बात ही अलग है, वहां पे तो चलता ही रहता है। Having a family history of glaucoma, किसी के परदादा को glaucoma था तो भी हो सकता है। आप 60 साल के हो चुके हो तो glaucoma तो होना ही है, क्योंकि नेचुरल डेथ होनी है आपकी फिर आगे जाके। तो अगर आप काफ़ी लंबे टाइम से स्टेरॉइड्स यूज़ कर रहे हो तो भी प्रॉब्लम आनी है। अगर आपका कॉर्निया जो है, सेंट्रल कॉर्निया, वो थिन है, पतला है, तो भी प्रॉब्लम आएगी। अगर आप बहुत ही पास से पढ़ते हैं तो भी आपको प्रॉब्लम आएगी मायोपिया वगैरह की कंडीशन में। तो ये सारी कंडीशन में आपको glaucoma होने के चांसेस बनते हैं, ठीक है। तो देखो दिक्कत कहाँ आ रही है, दिक्कत आ रही है दो जगह, मैं आपको बताता हूँ, वेट ए मिनट। देखो प्रॉब्लम कहाँ आ रही है, प्रॉब्लम आ रही है एक तो इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर बढ़ रहा है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है। अब ये प्रेशर क्यों बढ़ रहा है, क्योंकि या तो ड्रेनेज सही से नहीं हो पा रहा है ना, बाहर नहीं निकल पा रहा फ्लूइड, या फिर एक्वस फ्लूइड बहुत ज्यादा बन रहा है। ये दो कंडीशन है, या तो एक्वस फ्लूइड बहुत ज्यादा बन रहा है या फिर जो एक्वस फ्लूइड बन रहा है वो निकल नहीं पा रहा। इन दोनों ही कंडीशन में क्या हो रहा है, इंट्राऑक्यूलर प्रेशर बढ़ रहा है जिसकी वजह से नर्व जो है, ऑप्टिक नर्व, वो डैमेज हो रही है और glaucoma हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, इस एक्वस फ्लूइड को कम कर देंगे और इस ड्रेनेज को सही कर देंगे। अगर एक्वस फ्लूइड को मैं कम कर दूं और ड्रेनेज को मैं प्रॉपर कर दूं तो दोनों ही केस में प्रेशर जो है कम हो जाएगा, और प्रेशर कम हो जाएगा तो हमारा काम आसान हो जाएगा, फिर तो हम बच जाएंगे। तो देखिए सबसे पहला है आपका अल्फा एगोनिस्ट। अल्फा एगोनिस्ट में ड्रग है एप्राक्लोनिडीन। ये ड्रग क्या करती है, इंट्रा ऑक्यूलर प्रेशर को कम कर देती है। कैसे कम करेगी प्रेशर को, ये ड्रेनेज सिस्टम सुधार देगी। मैंने आपको बोला कि अगर आप ड्रेनेज सही कर दोगे तो भी प्रेशर कम हो जाएगा, अगर आप एक बार फ्लूइड को कम कर दोगे तो भी प्रेशर कम हो जाएगा। तो जो आपका अल्फा एगोनिस्ट है ना, ये किस तरह से कम करेगा प्रेशर को, ये ड्रेनेज सिस्टम को सही कर देगा। जो भी लिक्विड अंदर बहुत ज्यादा बन रहा था उसको बाहर निकालने का काम शुरू कर देगा एप्राक्लोनिडीन।
बात करें बीटा ब्लॉकर की, तो बीटा ब्लॉकर जैसे टीमोलोल, ये क्या काम करेंगे, ये भी प्रेशर को कम करेंगे, प्रेशर को ही हमें कम करना है। पर ये टीमोलोल कैसे काम करेगा, बीटा ब्लॉकर कैसे काम करेगा, ये एक्वस ह्यूमर को बनने ही नहीं देगा। मैंने आपको बोला ना कि अगर एक्वस फ्लूइड को आप कम कर दो, बनने ही ना दो, तो भी आपका प्रेशर कम हो जाएगा। तो जो बीटा ब्लॉकर है वो फ्लूइड को बनने ही नहीं देंगे। तीसरा है आपका prostaglandin analogue. Prostaglandin analogue work same as alpha agonist. जो हमने अल्फा एगोनिस्ट देखा, अल्फा एगोनिस्ट की तरह ही काम करता है वो। कैसे? अल्फा एगोनिस्ट क्या करता था, प्रेशर कम करता था। प्रेशर तो सारे ही कम करेंगे, पर अल्फा एगोनिस्ट काम कैसे करता था, ड्रेनेज सिस्टम को बढ़िया करके प्रेशर को कम कर देता था। तो वैसे ही प्रोस्टाग्लैंडिन के एनालॉग है, ये भी ड्रेनेज को बढ़ाकर इंट्राऑक्यूलर प्रेशर को कम कर देंगे। ठीक है, लास्ट में है आपका कार्बोनिक एनहाइड्रेस इनहिबिटर। ये किस तरह से काम करेंगे, Carbonic anhydrase inhibitor aqueous fluid को बनने नहीं देंगे। एग्जाम्पल है इसका एसिटाजोलामाइड। तो देखो, पहला हमने देखा कि ड्रेनेज बढ़ा रहा है और तीसरा हमने देखा कि ड्रेनेज बढ़ा रहा है, same as alpha agonist, alpha agonist की तरह ही काम है। फिर सेकंड और फोर्थ में हमने क्या देखा, सेकंड और फोर्थ जो है एक्वस फ्लूइड को बनने नहीं दे रहे। तो हमने चार देखे हैं, सेकंड और फोर्थ एक्वस फ्लूइड को नहीं बनने दे रहे और फर्स्ट और थर्ड जो है ड्रेनेज बढ़ा रहे हैं, और इन सब की वजह से आईओपी, आईओपी इंट्राऑक्यूलर प्रेशर जो है कम होता जा रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ठीक है, चलिए, तो ये था इसका ट्रीटमेंट। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा symptom of glaucoma, glaucoma risk factor, glaucoma की आंखें, और glaucoma क्यों होता है और glaucoma क्या होता है और glaucoma में ऑप्टिक नर्व डैमेज होती है, सब कुछ आपने देख लिया। उससे पहले का आपका टॉपिक था myasthenia gravis, जहां पर आपने इम्यूनोसप्रेसेंट दिया, प्लाज्मा एक्सचेंजर दिया उसको सही करने के लिए, और कोलिनेस्ट्रेस को इनहिबिटर दिया जैसे नियोस्टिग्मिन, ताकि ये कोलिनेस्ट्रेस रुके और एसिटाइल कोलिन का लेवल बढ़े। जितना ज्यादा एसिटाइल कोलिन होगा उतना ज्यादा रिसेप्टर से बाइंड होगी, कॉन्ट्रेक्शन होगा। हमने देखा था सिम्टम्स ऑफ myasthenia gravis. उससे पहले हमने देखा था myasthenia gravis होता क्या है, डेफिनेशन, और ये दोनों डायग्राम आपको बनाने हैं। आई होप आपको लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको लेक्चर से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी Pharmacology की यूनिट नंबर थ्री कंप्लीटली कवर हो चुकी है। अब लास्ट यूनिट कवर करेंगे क्योंकि यूनिट नंबर फोर हम पहले ही कवर कर चुके हैं। लास्ट यूनिट है यूनिट नंबर फिफ्थ। ये नोट्स आपको Depth of Biology एप्लीकेशन में मिलेंगे। Depth of Biology एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सकते हैं प्ले स्टोर से, और Depth of Biology एप्लीकेशन में आपको एक चैट सेक्शन मिलता है जहां पर आप अपनी क्वेरीज शेयर कर सकते हैं। साथ ही साथ फ्री इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मिलते हैं। साथ ही साथ जीपेट के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर भी मैं अपलोड कर रहा हूं, और साथ ही साथ हर यूनिट से 50 एमसीक्यू मैं अपलोड करने वाला हूं, और ये सब कुछ फ्री है।
और हर संडे मैं वहां पर आपको लाइव भी आता हूँ 11 AM, और एक दिन में 3 बार एमसीक्यू अपलोड करता हूँ, 9 AM, 3 PM, 9 PM। तो इससे आपकी प्रिपरेशन बहुत ही शार्प हो जाएगी। तो ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा depth of biology application, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, प्ले स्टोर पे आप सर्च कर सकते हैं। Telegram INSTAGRAM से जुड़ जाना, Telegram पर रेगुलर अपडेट मिलेगी, INSTAGRAM पे डेली मीम्स मिलेंगे। फार्मेसी आसान है with DOB। Subscribe and share for more. Have a nice day. Thank you.